श्री जयराम रमेश और श्री मल्लिकार्जुन खड़गे जी की प्रतिक्रिया आई है और जिन्होंने नीतीश कुमार जी पर राजनीतिक अवसरवादिता का आरोप लगाया है।
पे शपथ लेंगे।
दरअसल कांग्रेस का एक कॉकस इंडिया गठबंधन के नेतृत्व को हड़पना चाहता था। 19 दिसंबर को अशोका होटल में जो बैठक हुई थी, उसमें एक साजिश के तहत इंडिया गठबंधन का नेतृत्व करने के लिए श्री खड़गे का नाम सुझाया गया था। इससे पहले मुंबई की बैठक में सर्वसम्मति से तय हुआ था कि बगैर किसी का चेहरा आगे रखे बगैर ये इंडिया गठबंधन काम करेगा। पहली शाम को श्री केजरीवाल जी के आवास पर जब ममता बनर्जी गई थी तो उन्होंने बाहर आकर के प्रेस से कहा था कि कल की बैठक में किसी का नाम प्रस्तावित नहीं होगा। कांग्रेस के उसी कॉकस ने एक साजिश के तहत ममता बनर्जी के द्वारा उनका नाम सुझाया गया। यद्यपि श्री खड़गे जी ने बाद में उसको खुद ही अस्वीकार कर दिया। दरअसल जितनी भी गैर कांग्रेसी क्षेत्रीय दल हैं, चाहे वो लोक दल हो, चाहे सपा हो, चाहे बसपा हो, चाहे जेडीयू हो, चाहे आरजेडी हो, चाहे ममता बनर्जी की पार्टी हो, चाहे शरद पवार जी की पार्टी हो, ये सब दल कांग्रेस पार्टी से लड़ करके भारत की राजनीति में इन्होंने एक अपना स्थान बनाया है। कांग्रेस पार्टी अपने सर्वाइवल के दौर से गुजर रही है। पिछले दो लोकसभा चुनाव में नेता प्रतिपक्ष के लायक भी उनके पास सांसद नहीं थे, लिहाजा वो क्षेत्रीय जो नेतृत्व है इन दलों का, उनको समाप्त करना चाहते हैं। वो इनके विकास में रोड़ा है और उन।
तो K. C. Tyagi को आप सुन रहे थे और वजह बता रहे हैं कि आखिरकार क्यों इस गठबंधन को तोड़ा गया। जो बड़ी वजह अभी तक K. C. Tyagi ने बताई उसमें वो कह रहे हैं कि इंडिया अलायंस को कांग्रेस हड़पने की कोशिश कर रही थी। मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम जो ममता बनर्जी ने सुझाया था, उन्होंने तारीख भी बताई, जगह भी बताई, 19 दिसंबर अशोका होटल। उन्होंने जिक्र किया कि जब उनका नाम लिया गया उसके बाद ही दरार आ गई थी और तय हो गया था कि नीतीश कुमार जो है उनकी राय जुदा होने वाली है। सौरभ हमारे साथ बने। सौरभ, जरा बताएं हलचल, अपडेट, कौन-कौन नेता वहां पहुंच गए हैं, क्योंकि अब मेरे ख्याल से आ, सरकार बनाने का दावा नीतीश कुमार पेश करेंगे और ताजपोशी का वक्त होगा शपथ ग्रहण समारोह का।
जी बिल्कुल रवि, सबसे बड़ी बात है कि एक एक करके जो बीजेपी के विधायक हैं उनकी गाड़ियां अंदर जा रही है और कुछ ही देर के बाद मुझे लगता है कि एनडीए विधायक दल की जो बैठक है वह शुरू होगी और उसके बाद तमाम जो औपचारिकता है, यानी कि एनडीए विधायक दल के नेता के तौर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को चुना जाएगा और उसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बीजेपी के कुछ नेताओं के साथ और जीतन राम मांझी के साथ वो एक बार फिर से राजभवन जाएंगे और सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे। और संभवतः आज ही शाम चार बजे नीतीश कुमार नौवीं बार एज ए मुख्यमंत्री बिहार का शपथ ग्रहण करेंगे। सबसे बड़ी बात है कि अभी से थोड़ी देर जो पहले हुआ उसके बारे में मैं आपको बता।
बिल्कुल हलचल तेज हो चुकी है और लगातार अपडेट देते रहेंगे। सौरभ, आप हमारे साथ बने रहिए। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।